आज के समय में अगर देखा जाए तो हर किसी इनसान की चाहत होती है कि वो अपनी जिन्दिगी को बड़े ही सुकून और सांती से जी और ऐसा इसलिए भी क्योंकि योगा करने से कोई भी वेक्ती एक बहतर इनसान बन सकता है और खुद को अपने आपको इस्वर के करीब पा सकता है वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दे कि ऐसे कई योगासन हैं जिनकी मदद से आपके दिमाग को सांती और सुकून मिलेगा तो आए जानते हैं उन योगासनों के बारे में जो मन को सांती देते हैं सबसे पहले तो आपको बता दे कि बिरिज पोज मन की सांती के लिए बहुत ही जादा उपयोगी होता है जी हाँ मानसिक सांती के लिए आप ये योगासन कर सकते हैं इसके लिए आपको जमीन पर पीट के बल लेटना होगा और फिर धीरे धीरे नितंबो पैलविस और कमर को उपर की और उठाना होगा अब इस अवस्ता में तीन से पांच मिनट तक रहें अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे दिमाग में सारी चिंटाए बाहर निकल जाती हैं और दिमाग आपका सांत बना रहता है इसके बाद अगर बात करें लोटस पोजिशन के बारे में तो ये व आपकी स्पाइन बिल्कुल सीधी रहनी चाहिए क्योंकि ऐसा करने से आपके मस्तिक में रक्त का संचार बहतर होता है साथ ही ध्यान करने का ये एक अच्छा तरीका होता है जिससे मस्तिक नई विचारू के दवारा खोल देता है आपको बता दे कि मानसिक सांती के लिए पास को छोड़े अब आगे जुकें और अपने पेरों को चुएं अगले आठ से दस मिनट तक ऐसा करें इस योगासन के बाद आपके मन को बहुत ज़्यादा सुकून मिलेगा इस योगासन में भी दिमाग को बहुत ज़्यादा होता है ये सरीर को भी लचीला बनाता है इस मिनटों तक इसी पोजिशन में रहें अब वापस सामान्य आवस्ता में आजाएं अगर आप ऐसा करते हैं तो आप केई समस्याओं से दूरी बनाए रख सकते हैं इसी के साथ ही आपको बता चलें कि मानसिक सांती पाने का सबसे आसान योगासन प्राणायाम है इसके लिए अपने पेरों को क्रोश करके बैठ जाएं और दोनों हातों को गुटनों पर रखें आखें बंद करें और गहरी सांस लेते हुए सांस को बाहर छोड़ दें इन सभी योगासनों से आप ध्यान कर सकते हैं ऐसे योग करने से आपके मन को सांती और सुकून मिलता है हिक्की ओर एन हेल डाइसक रिपाउट